नमस्का दोस्तों, आज इस साल का आखरी ग्रहन लगने जा रहा है, जिसका सूतक सुभे साड़ी आट बजे के राउंद प्रारंग हो चुका है, जो चंद ग्रहन का टाइम है, वो है शाम को साड़े पांच बता पांच बच के बतिस मिनट से लेकर छे बच के अठारा मिन तक ग्रहन का टाइम रहेगा, तो ग्रहन में क्या क्या हमें करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, यह सोच के भी लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हो, कई बार छोड़ देते हैं कि छोड़ो हमें नहीं मानना, यह सब क्या होता है, और जो होगा देखा जाएगा, तो साइंस पर अगर हम जोतिश के अनुसार जाएं, तो एसका बहुत ही बहुत जादा महतु रहता है, जोतिश साइन्स के विज्ञान के अनुसार, अगर हम चंदर ग्रहन को देखें, क्योंकि चंद्रमा और सूर्य ये जो है, ये दो जो एनर्जी के स्त्रोथ है, जो की हमें पॉजिट पूरी धर्ती पे एक जीवन का आरंब होता है, चंद्रमा की रेज से हम तो कहते हैं, क्रिस्टल भी चार्ज जाते हैं, तो जो ये रेज है, ग्रहन की वज़े से ये जो रेज है, इसमें से नेगिटिव एनर्जी बहुत जादा मिलती है, वो जो पॉजिटिविटी है चंद्रमा है, वो हमें कहीना तहीं नेगिटिव एनर्जी में तबदील होते ही नजर आती है, तो क्या करें ग्रहन के दौरान हो में आज आप लोगों को बताने वाली हूँ, जैसे ही सूर्तक्तारम होता है, हमें किसी भी तरीके का पूजा पाथ अपने घर में या मंदिर म करना चाहिए, आला कि मंदिर के तो पड़ भी बंद कर दिये जाते हैं, घर में आप चाहें तो आप अपने मंदिर के जो करटेंस हो या उसको धग दीजे मंदिर को, और आप किसी भी मूर्ति को सपर्च नहीं करेंगे, ना ही किसी तरीकी पूजा करेंगे, सूतक प्रारम ह होने के बाद से ही, आप किसी भी तरीके का मंतर उचारन कर सकते हैं, कहीं पर भी एक जगे पर स्थान पर बैठके, आप किसी भी तरीके का मंतर उचारन करते हैं, तो उससे आप तो बहुत ही बहुत गुना अलाब मिलता है, अगर ग्रहन के दौरान आप किसी मंतर का उचार तिक दोरान किसी भी तरीके खाने का सेवन आपने का स्बक्रत्राइब करना है कि अभी तू सुथक का समय चल रहा है अगर हम घ्रह में इस थाम में अपको एक घंटो बताया है को और है में ग्रहन का टाइम होता है, जोते रहे पीना पर एक रहते हैं और जो फो प्रणा कि इसमें जो सारा weya है रे में ही नेगेटिव एनरजी होती है गरहन के दौरान आप जादा से छाइवा त़ से जादा जो टाइम होता है घर के अंदर और ऐसा देखा भी गया है कि कुछ लोग जब साफधानी नहीं बरतते हैं तो आगे जाके उसका जो असर है वो होने वाले बच्चे के उपर नजर आता है तो अगर छोटी सी चीज हम एक दिन के लिए कर ले तो इसमें कोई क्याते नहीं होगा कि यह बहुत क्या बोलते है कि आप दक्यानुसी बाते हैं ऐसा छोटा सी केर करने से या कोई प्रिकॉशन लेने से किसका कुछ नहीं बिगड़ता है तो आपको सिरफ एक शाप चीजों क यूज नहीं करना है सभी लोगों के लिए है कि ग्रहन के दौरान ना सोएं और आप जागे नहीं उस टाइम पर मंत्र उचारंग करें तो बैसे विल प्रेगनेंट डेडी जी उस टाइम पर बैठके मंत्र उचारंग जैसे गायतरी मंत्र का उच्चारंग करें उम्रमिश कर सकते हैं या जो भी आप मंत्र करते चले आ रहे हैं चाहे वो हर्मान जी का है चाहे वो काली माता का है चाहे वो शिव जी का है चाहे वो गणिश जी का है आप उस मंत्र का जाब कर सकते हैं और उसको सिद्ध भी कर सकते हैं ग्रहन के दौरान जैसे मैं जब आदी का तुलसी का पत्ता है वह आपको सूतक लगने से पैने फैने ही तोड़ लेना है उसके बाद में किसी भी पेड़ पौदे को हाथ नहीं लगाया जाता है ग्रहन खतम होने के बाद जब खतम हो जाया उस एक घंटे के बाद आप स्नान कीजिए उसके बाद अपने पूरे घर में भान के इसके बाद अपने घर में ऊप्टा है ईपका स्थान भाइए भगवान को वह घग झरत गूजाना करने हैं और उसके बाद आप अपने घर में पूरन 1996ぎinedya is aox grad जो रेज आती हैं क्योंकि उसमें ग्रहन लगा हो है चंद्रमा में तो उसके जो पॉजिटिव रेज नेगिटिव में कनवर्ट हो जाती है बहुत सारी नकात्मक उर्जा जो है वो फैली होई होती है इस ताइम पे आप देखेंगे चंद्रमा मन का कारक होता है जब से ग्रहेंन लाज होना होता है जिससे चार-पाच दिन पहले और चार-पाच दिन बाद तक प्रभाव रहता है तो जो जिनके होते हैं ऐसे नंबर जिनको चंद्रमा गवर्ण करता है मून गवर्ण पीपल उन लोगों के मन में भी बहुत जादा विचलित सा हो रहता है चार-पाज दिन पहले से काफी लोगों को क्योंकि चंद्रमा आप देखेंगे कि पानी का कारक माना जाता है तो बहुत सारे लोगों को जल संब्दी यानि की कफ की इशू कोल्ड और कफ का इशू बहुत ही चला आ रहा है पिछले आट-दस दिन से और आगे भी तीन-चार दिन तक इसका प्रभाव रहेगा उसके बाद यह समाप्त हो चलेगा एक नॉर्मल जो बिमारी होती है मैं उसके लिए नहीं कह रही हूं पर जो लोग चंद्रमा से गवन हैं उनको कास तोर पे यह इशू आप देखने को आपको मिल जाएगा तो इतना गहरा प्रभाव होता है ग्रेट का और छोटी-छोटी बातों का हमें इसको ढक्यानों सी नहीं मानना है और ना ही इसको बड़ा चड़ा के इसमरे डर जाना है हमें सिरफ एक precaution लेना है और चोटी-चोटी बातों का ध्यान रखना है और जैसी चंद ग्रेंड खतम होगा वैसे ही आप स्नान करके और गंगाजर का चिर्काव पुरी घर्मे करके वर्वान के पुझा अराधना कीचिए और उसके बाद आप डिनर ले सकते हैं नमस्कार